मैं सब के लिए बीबी कैप लिखे हैं हूँ यहां पर मैं 4-plym को डबल कर लिए हूँ यानि 8-plym बनाए हूँ और यहां पर क्रोसे नंबर जो यूज कर लिए हूँ 5-plym क्रोसे बढ़ में 8 लिखा हुआ है आप यहां पर मोटी उलसरी बना सकते हैं आप इंच ले ले क्योंकि बढ़े के सरकी गोलाई 22 या 23 इंच होती है तो इससे 1-2 इंच कम लेंगे हूँ क्योंकि यह खेलती है फिर हमारी है अब इस तरह से चेन बनाने के बाद हमने टोटा यहां पर मैंने 50 चेन बनाए है क्योंकि डबल किया हुआ है शलब करते हैं मोटी परोशे है इस तरह सेलिये हमने और फोश्ट वाली चेन पर इस तरह से जोड लेंगे सलिप करते ही दो भी इस चेन निकाल लेंगे अब एक चेन बनाएंगे auक्रेश है एक चेन बश्वात इससी चेन पर डालेंगे यहां पर हम हाप double crochet कर लेंगे, तीन पंदे एक सथ निकालेंगे, crochet पर धागा लेंगे, फिर next chain पर डालेंगे, चाहे तो आप इसकी पीछे पार्ट से भी बना सकते हैं, हाप double crochet इस तरह से देखेंगे, यह जो भार दीख रही है, पीछे साई, आप इस तरह से भी इसे बना सक करते हैं, तो मैं नौर्मल बना रही हूं, तो हर chain पर डालते हुए, एक एक हाप double crochet से बनाते हुए, यहां पर हम complete करेंगे, फिर आगे दिखाते हुए, आपको, ठीक है, पूरी round हाप double crochet करते हुए, complete करेंगे, अब पूरी round हमने इसे बना लिए, फिर्स्ट वाली हमने chain बन अब एक chain लेंगे हम यहां पर, एक chain लेने की बाद हम क्या करेंगे, फिर्स्ट पे धागा लेंगे, अब जो chain देख रही है, chain पर हमें नहीं बनाना है, chain के पीछे जो भाग देख रही है, यह वाली नीचे, कैमल इस्ट्रीज से कहते हैं, एक बाल मैंने और भी आपको इस वीडियो में, इस वाली इस टीश पर बनाना है, जो फ़बसे पहले हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यह वाली जो नीचे है, इस वाली नीचे से ही, हम यहाँ पर लेंगे इस जगर पर और यहां पे बनाएंगे हुआ यहां पर लिय उसे उठाया और 1 ways second Line से फिर से लेंगी प्रोसे पतले ही इसदा धागय को यहां उठायेंगे अशलिए अपको ऐसे उठाये हमने इसे ली यह हार दभा धगय को से कर लिया सब्सक्राइब ना बिए यह चैन की पीछे वाली लाइन है इसे उठाते हुए ठीक है कर लेती हैं रटर लाइन सेम बनांगे यहां पर हमारी तीन लाइन कम्पेट होगए, सबसे पहले हमने half double crochet की उसके बाद हमने पीछे सैट से ही यहाँ पे camel design बनाए एक और यह दो टोटल हमानी यहाँ पे एक दो तीन लाइन हो गए ठीक है अब चौथी लाइन one two three round complete fourth round में देखे क्या करेंगे हम crochet पे धागा लेंगे ठीक है अब यहाँ से हम front post और back post double crochet बनाएंगे यह आगे की साट से पीछे की साट से डालते हैं यहाँ पर हम double crochet बनाएंगे ठीक है अब देखे यह जो दो धागे एक साथ दिखरी है यहाँ हमें एक ही बार बनाना है क् अब इन दो को इस तरह से ले लेंगे यह दो नहीं क्योंकि हम यहीं पर जाइंट करते हैं तो यह हमारे चेंज जैसा जो दिख रहे हैं यह साथ में ले लेंगे इस तरह से इसे बनाएंगे हम front post double crochet पहले दो फंदे निकालेंगे उस तरह से और फिर से दो फंदा ठीक है पर दागा लेंगे फिट से front post double crochet बनाएंगे इस तरह से चले तो round complete कर लेंगे एक front post back post front post इस तरह से करते हैं यहां के हम जाइंट करेंगे यहां पर हमारी fourth round complete होती है अब इस यहां पर फ्रंट पोस्ट double crochet बनाए था इस चेन पर हम इसे इस तरह से slip करते हुए joint कर लेंगे ठीक है अब यहां पर हम चेन बनाएंगे one chain अब देखिए fourth round complete होने पर fifth round में यहां पर half double crochet करेंगे तो front post half double crochet, front post back post करेंगे ठीक है अब देखिए यहां पर एक की यहां पर chain दीख रही है और एक हमारी front post double crochet ठीक है इन दोनों को इस तरह से लेंगे और तीन फंदे एक साथ निकालेंगे तीनों को एक साथ हम यहां पर निकाल देंगे ठीक है यह front post half double crochet होगी फिर crochet पर धागा लेंगे बैक्पोस्ट half double crochet तीन पंदे एक साथ निकाल लेंगे यहाँ पे हम इतरा हनु इसी तरह से करेंगे हाँ अप्वडब्ल प्रोस्ट करेंगे लेंगे लेगी प्रण्ट और बैक प्रॉस्ट ठीक है जासे मैं पर से विए क्रोस आप के ने ही दागा लिए हैं से बनाे के बाद। फिर से हम यहीं की बनाने के बाने यहां आपको अब सरह लिए पूर्ख स्वाहद हो इन ब doubles सेंगे और 7 परलै động में घाटी किना निए 6 और 7 पर लाग़ में इस तरह से बना लेते हैं पहले उसके बाद आगे दीखते हैं आपको ऐसे लिए यहाँ पर डालेंगे 6 और 7 जैसे मैंने यह कैमेल डिजैन में बनाया एक और दू इस तरह से यहाँ पर भी बनेगे ठीक है यहाँ पर हमारी 7th round complete होती है स्याप्हें से की Certex सांब जॉल इंज्ञाइंट करेंगे यहाँ ठीक है अब यहाँ पर देखें फिरस इन जो फ्रैंट्पोस pounding करेंगे यहाँ फिरसे मिट्पिर से यहाँ तक सद्विपीट होगी depends एक चिन बनाएंगे, क्रोशे पर धागा लेंगे, आप देखिए आप इस तरह से यह जो हमारी दिख रही है, इसे ऐसे डालना आपको, यहां डालने के बाद आपको फ्रंट पोस्ट करना है, यहां पर डालेंगे और फ्रंट पोस्ट कर लेंगे, ऐसे लिए, और फ्रंट पो सब यहां से बेक पॉक्ष डबल क्रोश्या करें इस तरह से करें चैनल जेंगे इस तरह से करते हुं पिर से बाइट करें sih तंद करते हिंस नी दोटी और श्याद सब्सक्राईट कर देकit यहां पर आपको देखिए एक चेन बनाएंगे एक चेन बनाने के वाद क्रोशे पर धागा लेंगे इसी चेन पर डालेंगे हाफ डबल क्रोशे करेंगे 1 half double crochet 2 half double crochet 3 half double crochet 4 and 5 ન हम's vandaya को हटाएंगे क्रोपसे पे धागा लेंगे से निकालेंगे फंदे को और five में से five वाली जो chain है उस मेंसे भी हम निकालेंगे तो Democracy फंदा एक साथ हो गया तो ते ते तीनों को एक साथ बंद करेंगे फिर यहांसे लेंगे ऊढ़ हाप डबल क्रोसिय लेना है एक हाप डबल क्रोसिय दूसरी हाप डबल क्रोसिय तीसरी हाप डबल क्रोसिय चौथी और पांच भी में से हमें फंदा निकालना है यह चौथा नंबर है और पांच भी में फंदा निकालेंगे इस तरह से और चार फंदों को एक साथ में इस तरह से बंद कर देंगे फिर यहां पर लेंगे लेंगे इसी तरह से करते रौन कंप् organisations करेंगे हर चौथार बंच करकें को 16 जाइंट करें है क्यान कि अंप हमारा इक हुआ अश्पव स्वीन कल यहां करें नो चें बनाएंगे chain 1 असsels जग़्ल दालना है एक double crochet दूसरे double crochet अब यहाँ पर तीन और छ एक साथ बुनेंगे क्रोशाए हैं तीसरे नमबर के चेंड और चौथी नमबर की चेन में एक ही साथ हम इस तरह से बुनेंगे पंदे को घटाएंगे ठीक है फिर से देखें फिर दो डबल क्रोश करेंगे एक डबल क्रोश हैं सारी हाफ डबल क्रोश हैं फिर उसके नेक्स्ट रॉली चेन पर भी हाफ डबल क्रोश हैं है अब इसके त्री और फोर एक साथ हम इस तरह से हैं लेंगे थे कि बंद करेंगे इस मिलत राउन को हुने he do है कि इसमने हैं यहां पें कंपिट कर ली यहां के सिल्पिस्टे से हैं जैंट करेंगे चेंड बनाएंगे, वन चेंड, फिर से हम यहाँ पर हाफ डबल क्रोसे करेंगे, वन हाफ डबल क्रोसे कि हमने, अब यहाँ पर टू और त्री एक साथ हम पंदे को घटाएंगे, फिर से लेंगे, वन हाफ डबल क्रोसे हम, फिर सेकंड और थर्ड को एक साथ बंद करेंगे, यानि एक हाफ डबल क्रोसे करना है, फो दूसरे तीसरे को फिर से एक साथ हमें बंद करना, ठीक है, एक हाफ डबल क्रोसे यहाँ पर बनाया हमने, अब यहां पर इसके दूसरे नंबर और तीसरे नंबर चेंट पर डालेंगे, एक साथ फंदे निकालते वे, चार फंदे एक साथ होगे, इस तरह से बंद करदिना हमें, फिर हम यहां पर एक हाप ड़बल करोशे बनाएंगे, ठेके, फिर यहां पर उसके अगली वाली या दूसरा और तीसरे नमबर चेंड पर फंदा इस तरह से निकालते वी चार फंदे हो जाएंगे सभी को एक साथ बंद करना इस तरह से कमुआएंगा इस Сचार फंदा निकालेगे चार पा देएंगे एक साथ बंद करना है है आप यहां पे कोई भी सिंगल बह सर भूदना है शरी आपको इस तरह से करते भी जाना है और इसे बंद करते भी जाना है ठेक हैं फिर से लेंगे इसके आगली चेड़े पर सिर्ल पर फिर उसके आगली वाली चेड़ क्षार फोदर जाएंगे कि पीडियों दबानेगे, कि गळी जिट पनबें देखने दुकमड में, प्रोक्त करें तो इसाद बंद करेंगे में देखने तो 嘏 जो देखने कि इसाने कि लिञती दुक्त पनब दोड़ाय और दुदियों कर दिया करें तो याइक नहीं करती हैं चैनल में पहली बारा है तो चैनल को भी स्सक्राइब कर लें और यह कमेंट करके भी बताएं कि वीडियो कैसी लगे आप सबको तरह से करते हुए चार पंदे करते हुए फें यहां पर बंद करते हुए जाएंगे इस तरह से डालना आपको, ठीक हो, अंदर की साट से डालते हो जाएंगे इस तरह से, बाद में फिर धागे को हम खीच लेंगे, शिब चेन की बीच में डालना आपको, इस तरह से, अब इस धागे को हम इस तरह से खीच लेंगे, पूरी तरह से बंद होगे, चाहिए तो अहल का सलूज रख सकते हैं, यहां पर पॉम पम बनानी के लिए आप यह थोड़ा से गैप छोड़ सकती हैं, ताकि धागा अंदर ले जा सके, यह फिर टाइट करके पूरी तरह से अब इस धागे को अंदर लेके चले जाएंगे, अंदर ले जाने के लाद में गांट लगा देंगे, टाइट कर ले मजबूती से, अब यहां पर हम इस तरह से गांट लगा देंगे, फिर एक दो खंदा इधर उधर करते हुए हम यहां पर, इससे दूरी में जाके काटेंगे, और यहां पर कल्दी को काट लेंगे, तो धागा, और यहां पर देखिए आपके खूर से यह प्यारी सी क्याप बनके रेडी हो गई है, अच्छाए है को मल्टी कलर से भी बनाट सकती है, डिजैन आप एक कलर से बना लेगे, या पिर जामनी कैमल स्टीज बनाएगे, यहां अलग जादे और यहां घ्मतानी के लिए अलग, या आपको तीन कलर यहां पर यूज करना है, तो भी बहुत ही खूब सफ लगेगी, आप एक कलर से भी बना सकती है, उमीद करते आपको पम डंई है, यहां मैं आपक toen जानी कर दो जावा ह है, नहां मैं परा है, भी ख excludา है कहाँ है, यहां मैं यहां आप का। mm ंवूब सानी बना भी में खा हम प्रिया से अ numer दसта